पुरानी रंजिश को लेकर एक ही परिवार के पांच लोगों को गोलियों से चलनी कर दिया गया है जिसमें मौके पर ही एक महिला की दर्दनाक मौत हो गई है वहीं गोली लगने से चार लोग घायल हुए है जिनकी हालत नाजुब बताई जा रही है आनन फानन में पुलिस ने इलाज के लिए जिला अस्पताल में इने भरती कराया है जहां से एक की हालत नाजुब देखकर उसे जिला अस्पताल से लखनों के लिए रेफर कर दिया गया है दरसल ये पूरा मामला उतर परदेश के गोंडा जिले के छपिया इलाके का है जहां पुरानी रंजिस्ट में फाइरिंग की गई है गायल हुए लोगों से मुलाकात करने के लिए डियाईजी अमरेंद्र परताब सिंग भी पहुंचे वही जिस तरीके से दिनतहाडे गोली कांड का ये मामला सामने आया है लोग कानून विवस्था पर भी अब सवाल खड़े कर रहे हैं वही पुलिस इस पूरे गोली कांड के मामले को लेकर आगे जांच पड़ताल कर रही है डियाईजी अमरेंद्र प्रताब सिंग ने इस पूरे मामले को लेकर क्या कुछ जानकारी दी है आपको सुनाते हैं इसमें भुलो पक्तो जो गुसरा पक्त है हम धावर पक्त पर आपकोन है करके एक दाही है जिसमें मेहिला हो तो अस्नाम कर्ने कि इनोगने तंसले दी कि अहता है जेडिकी हमार है विश्ग बाप को लेकर के गुसरा पक्त हम दावर हो आपक उन्साय को आपकित गृषणी यहां हम लोग जानगारी में से तो यहां पर लेंग से चिविक्षकों के दीन इभ्यार कर रहे थी और संब्सक्राइब कराए जा रहे हैं मौके पे पुलिस अरिक्षक पर आप पुलिस बल्पिसा की महीं है जो हमलावर पुस्ति से इक पुलिस इजासत में है अब उसके बारे में उस्तास करें और अधर नाष्क तर्न करने के वाद पुस्ति स्कति होगी उस्तास कि बाएं पुरावधी सब्सक्राइब है कितने लोगों की मौत हुई है और कितने लोगों को खायर हुए एक विष्टी की एक महिला है वुजुन, उनको बोली लगी है, उनको बोली लगी है, उनको बोली है, और चार अमलिक बोली है. झाल को बोली है, उनको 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 बोली है, झाल झाल